Very good morning kids, बच्चो, आज हम chapter 16, The Tiger and the Mosquito का part 2 लेखेंगे, कल मैंने आपको part 1 सिखाया था, I hope आपको वो स्टोरी पसंद आई होगी, तो आज हम उसका solution देखते है, so open your Marigold English book and let us start. So student, शुरू करते है, The Tiger and the Mosquito, उसमें first question है, कि what was the Tiger doing when the Mosquito came buzzing by, कि जब Mosquito buzzing कर रहा था, तब Tiger क्या कर रहा था, तो उसका answer क्या है बच्चो, कि the Tiger was buzzing under a tree when the Mosquito came buzzing by, question 2 देखते है, why did the Tiger's cheek start to bleed, कि Tiger की cheek में से blood निकलना क्यों शुरू हो गया, The Tiger's cheek started to bleed, because while trying to hit the Mosquito, the Tiger hit himself with his paw, कि Tiger की cheek से blood निकलना इसली शुरू हो गया, क्योंकि जब वो Mosquito को मारने की कोशिस कर रहा था, तब उसका ही जो paw, मतलब उसका जो पंजा है, वो अपने आप पे ही उसको लगा, Why did the Tiger walk away? The Tiger walked away because he was helpless and could not make the Mosquito fly away from him, कि Tiger इसली वहाँ से चला गया, क्योंकि वो बहुत ही helpless हो गया था, वो लाचार हो गया था, क्योंकि वो Mosquito को उड़ा नहीं पा रहा था वहाँ से, Right बच्चों, आगे देखते हैं, What did the Mosquito say? I am not afraid of you, तो the Mosquito says, So because the Tiger was behaving as if everyone should be afraid of him, Right बच्चों, स्क्वेशन देखते हैं, Say aloud ये कौन-कौन से वर्ड है, तो बैंक, बीन, बिस्केट बन, गूस, गॉस, गॉन, ग्रे गन, फैन, फ्यू, फिल्ड फीश, लैंप, लिक, लिप, लूज, ओके? तो बच्चों, अभी ये हमें, Why do we learn from this story? ये स्टोरी में से हमने क्या सीखा? कि we learn that everyone is special in his and her own way. कि we should never underestimate anyone. कि हमें किसी को underestimate नहीं करना चाहिए. कोई भी वो अपनी अपनी तरह से special होता ही है और हमें अपने आपे proud नहीं करना चाहिए. राइट? आगे देखते हैं, How are they different from each other? लाइन और टाइगर में क्या different है? तो लाइन और टाइगर में क्या different है? लाइन इसका ब्लैंक्स देखते हैं कि ब्लैंक्स है, ताइगर वो पेड़ के निचे लेटा हुआ था. अब अब आगे उसका ब्लैंक्स देखते हैं कि तो मॉस्कुटो बॉस्डवे, मॉस्कुटो वहाँ से चला गया. एवरिवन इस ग्रेट इन इस ओन वे, एवरिवन मतलब सभी, हर एक अपनी अपनी तरह से वो ग्रेट होता है. ओके बच्चो, और यह आपकी वूक में है, एक्टिविटी वो आपको A, B, C, ट्रेस करनी है और लिखनी है. बच्चो, यह हमारा होग है, सॉलुशन यहाँ पे कम्प्लीट. राइट बच्चो, आपको उसका रिविजन करना है और नौर बोह में लिखना है. बबाई.